दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केश्रिवाल को गिरफतार कर लिया। के अंदर और बाहर ऐसी कई शक्तियां हैं जो देश को कमजोर कर रही है। हमें सचेत रहकर इन शक्तियों को हराना है। दिल्ली की मेरी मा बहने सोच रही होंगी केश्रिवाल तो अंदर चला गया। पता नहीं अब महीने का हजार रुपया मिलेगा या नहीं। मेरी माताओं और बहनों से अपील है कि अपने भाई और बेटे पर भरोसा रखो, ऐसी सलाखे नहीं जो आपके भाई और बेटे को जादा दिन अंदर रख सके, मैं जल्द बाहर आऊंगा और अपना वादा पूरा करूंगा, आपका भाई, आपका बेटा लोहे का बना है, ब लेकिन उनके खिलाफ मनी ट्रेल के कोई सबूत अब तक पेश नहीं किये हैं, और जहां मनी ट्रेल के सबूत सामने हैं, वहां कारवाई को भी तैयार नहीं है, आतिशी ने कहा कि जिस शरत चंद्र रेडी के बयान पर दिल्ली के मुखे मंत्री को गिरफतार किया गया है, उ एडी बीजेपी को इस केस में आरोपी बनाए और बीजेपी के अध्यक्ष जेपी नड़ा को गिरफतार करें, खिन सरकार द्वारा सुप्रीम कोड में इग याचिका दाखिल की गई थी, जिसके तहत उन्होंने प्रिवेंशन आफ मनी लॉंडरिंग एक्ट यानी PMLA को ले गिरफतारी के आधार देने चाहिए। नर्विचार करने की मांगी थी, जिसमें उसने पंजाब और हर्याडा हाई कोड के आधेशों के साथ-साथ गिरफतारी मेमो को भी रत कर दिया था। इलेक्टोरल बॉंड पर खुलासा होने के बाद से ही देश में सियासत तेज हो गई है। चुनावी चंदे को लेकर चौकाने वाली तस्वीर सामने आ रही है। जो डेटा सामने आया है उसमें साफ हुआ है कि चंदे के खेल में केंद्रिय एजेंसियों का डर भी दिखाई दे रहा है। केंद्रिय एजेंसियों के जाज के दाइरे वाली 41 कंपनियों ने बीजेपी को 2471 करोड रुपए का चंदा दिया है। दावा ये भी किया जा रहा है कि इसमें से 1698 करोड रुपए तो केंद्रिय एजेंसियों के चापे के बाद दिये गए हैं। आरोप ये भी लगाए जा रहे हैं कि कैसे चुनावी चंदे के बदले कमपनियों को सरकारी फायदे पहुचाए जा रहे हैं मामले में वरिष्ट वकील प्रशान भूशन ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि कम से कम 30 शेल मुखोटा कमपनियों ने 143 करोड रुपे से अधिक के चुनावी बॉंड खरीदे हैं उनका दावा है कि 33 कमपनियां जिन्हें सरकार से 172 प्रमुक कॉंट्राक्ट और परियोजना की मन्जूरी मिली है उन्होंने भी चुनावी बॉंड के माध्यम से दान दिया है मामले में मेगा इंजीनियरिंग और इंफ्रस्ट्रक्चर लिमिटेट का नाम सबसे जादा चर्चाओं में है चुनाव आयोगद्वारा जारी चुनावी चंदे की रिपोर्ट के अनुसार 2019 में कम्पनी ने कुल 130 करोड के बॉंड खरीदे जिसमें 125 करोड रुपए का चंदाब BJP को दिया है ये भी सामने आया है कि नवंबर 2019 में ही कम्पनी को आंध्यप्रदेश में 4358 करोड रुपए के पोला वरम ट्रुजेक का ठेका मिला इसके ठीक पहले अक्टूबर 2019 में कम्पनी ने 5 करोड रुपए के चुनावी बॉंड खरीदे थे 2023 में कम्पनी ने 140 करोड रुपए के इलेक्टॉरल बॉंड खरीदे चुनावायो की रिपोर्ट के मुताविक मेगा इंजीनेरिंग एंड इंफ्रस्ट्रक्चर लिमिटेट की आय में तीन साल में डेड़ गुना बढ़त भी दर्ज की गई है मेगा को रक्षा मंत्राले से भी 500 करोड का प्रजेक्ट मिला है जिसके तहट कम्पनी रेडियो रिले संचार उपकरन कंटेनर उपलब्ध कराएगी कंटेनर की डेलिवरी 2023-24 में ही होनी थी मेगा गुरुप ने 2023 में सबसे जादा चंदा दिया था और चंदे का सबसे बड़ा शेयर BJP के खाते में गया है इन सबूतर के बिनाह पर BJP पर मेगा गुरुप को फाइदा पहुचाने के आरोप लगाए जा रहे हैं कई कम्पनिया तो ऐसी भी हैं जिन्होंने मुनाफ़े से कहीं जादा चंदा दिया है सबसे जादा 1368 करोड रुपए चुनावी चंदा देने वाली फ्यूचर गेमिंग का शुद्ध मुनाफ़ा 2020 से 2024 के बीच महज 215 करोड रुपए ही था चुनावी चंदे मामले में BJP बुरी तरह से उलश गई है BJP के लिए इन आरोपों को नकारना अब इतना भी है